Hello guys, welcome to heavy coding. PHP Laravel tutorial series के अंदर आज मैं आपको बताने वाला हूँ Laravel के अंदर Named routes क्या होते हैं और साथ ही साथ हम सीखने वाले हैं कि Laravel के अंदर ग्रुप फंक्शन क्या करता है। तो चलते गाइस स्टार्ट करते हैं। तो गाइस मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मैं यहाँ पर तीन routes बनाने वाला हूँ, मतलब तीन एंकर टैग मैं यहाँ पर लेने वाला हूँ और राउट हमारे पास अभी सेम होगा। तो उस राउट में मैं आपको बताऊंगा कि नेम राउट क्या होता है। तो पहले सबसे पहले आपको मैं राउट बना के दिखाता हूँ तो आपको ये समझ आ जाएगा जल्दी से। तो मैं यहाँ पर एक गेट राउट बनाने वाला हूँ जिसके अंदर मैं यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ, मुझे एक होम पेज दिखाना है, मुझे एक होम पेज दिखाना है और इस पेज के अंदर एक मेरे को फंक्शन दिखाना है इंट्रोडक्शन। मुझे होम पेज के अंदर एक फंक्शन बनाना है इंट्रोडक्शन का, या आप इसमें कुछ भी लिख सकते हैं, इंफॉर्मेशन या इंट्रोडक्शन। तो मैं इंट्रोडक्शन ही अभी ले लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पर एक होम routes के अंदर, होम पेज के राउट के अंदर एक इंट्रोडक्शन नाम का एक फंक्शन दिखाना है। तो इस फंक्शन को दिखाने के लिए मैं यहाँ पर क्या करूँगा, एक फंक्शन हो गया मेरे पास, इस वाले राउट को दिखाने के लिए एक फंक्शन हो गया। अब मैं यहाँ पर एक रिटर्न करा लेता हूँ Laravel की कुछ वैल्यू। तो मैंने यहाँ पर कर दिया Laravel की कुछ वैल्यू और इसको मैं कर देता हूँ हेलो Laravel named routes. अब मैंने यहाँ पर कर लिया इसको नेम राउट। तो चलते हैं एक बार क्या करते हैं, इसको प्रिंट कराते हैं। तो मैं यहाँ पर इसको कॉपी कर लेता हूँ और इसके यूआरएल में इसको पास कर देता हूँ। तो हमारे पास जैसे मैंने लिखा है यहाँ पर home introduction hello Laravel name routes, तो मेरे पास ये आ चुका है। अब एक क्या करते हैं, होम पेज के अंदर एक एंकर टैग बना लेते हैं और इस एंकर टैग के अंदर मैं इसी का नाम दे दूंगा जो हमने यहाँ पर कॉपी पेस्ट करा है। इसको कर देते हैं बंद और यहाँ पर मैं कर देता हूँ होम वन। मैंने यहाँ पर करा होम वन और ऐसे ही मैं ले लूंगा यहाँ पर दो एंकर टैग और यहाँ पर लेता हूँ होम टू then home three. तो अब इससे ये वाला जो पेज है हमारा, इसको हम एज अ व्यू में कॉल करा लेते हैं, मतलब यहाँ से एक रिटर्न करा लेते हैं व्यू को। इस व्यू को रिटर्न कराते हैं मेरे पास एक होम डॉट पी एच पी वाली जो फाइल है वो वाला पेज मेरे पास ओपन हो जाएगा। तो चलते हैं एक बार ब्राउजर पर रिफ्रेश करता हूँ तो हमारे पास तीन यूआरएल आ चुके हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर होम इंट्रोडक्शन, होम इंट्रोडक्शन और होम इंट्रोडक्शन। अब यहाँ पर क्या हो रहा है, यूआरएल आधा तो ये पहले से ही गेट कर लेता है। तो मैंने आपको बताया था कि जब हम यूआरएल गेट कर रहा है ऑटोमेटिक, तो हम यहाँ पर क्या कर देते हैं, इसके आगे यूआरएल लगा देते हैं। तो अगर वो यूआरएल पहले से ले ही रहा है तो अब इस अभी के लिए हम यहाँ पर इसका जो भी हमारे पास पाथ बन रहा है उसको कर लेते हैं कॉपी और यहाँ पर लगा देते हैं इसका बेस यूआरएल। इसको हम कर देते हैं कम और यहाँ पर लगा देता हूँ स्लैश। तो अब चलते हैं एक बार ब्राउजर पे रिफ्रेश करता हूँ और जैसे ही मैं इसके ऊपर होवर करता हूँ तो आप नीचे देख सकते हैं होम इंट्रोडक्शन, होम इंट्रोडक्शन और होम इंट्रोडक्शन। तो जैसे ही मैं होम इंट्रोडक्शन पे क्लिक करूंगा इस पे आ रहा है, होम इंट्रोडक्शन पे क्लिक करूंगा, तीनों पे यहाँ पर ये सेम चीज आ रही है। अब मान लीजिए आपने ना तीन पेज बनाए, सॉरी इसमें आपने एक ही पेज बनाया उसके अंदर तीन तीन यहाँ पर लिंक है, एक आ गई एक हेडर सेक्शन में, एक आ गई मेन्यू सेक्शन में एक आ गई आपकी फुटर सेक्शन में, और अगर कोई चौथी भी यहाँ पर एंकर टैग है तो वो आ गई हमारे पास जो आर्टिकल सेक्शन हो गया, या कोई भी अगर हमारे पास कोई डिफरेंट सेक्शन है उसके अंदर हमारे पास एक और यहाँ पर यूआरएल आ गई है। और उन तीनों यूआरएल का काम यही है कि वो इसी पेज को रिडायरेक्ट करे। मैंने अभी एग्जांपल लिया है इसी पेज का, अगर हम चाहें तो यहाँ पर कोई दूसरा पेज भी ओपन करा सकते हैं। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, वेब वाली फाइल में आऊँगा और मैंने यहाँ पर लिखा हुआ होम इंट्रोडक्शन कि जब कोई होम इंट्रोडक्शन यहाँ पर क्लिक करे तो ये मुझे पहुंचा देगा होम वाली फाइल पे, मतलब इसी फाइल पे मुझे रिडायरेक्ट कर देगा। तो अगर मान लीजिए मेरे को ये क्लाइंट कहता है या आपको कोई कस्टमर कहता है कि मुझे यहाँ पर इंट्रोडक्शन नहीं चाहिए, मुझे यहाँ पर क्या चाहिए, introduction about us, introduction about us या अबाउट इंट्रोडक्शन अबाउट कंपनी, यहां पर मैंने लिख दिया इंट्रोडक्शन अबाउट कंपनी। अब मैं चलता हूं ब्राउजर पे और मैं यहां पर करता हूं रिफ्रेश। तो अब एक बार देखते हैं कि क्या एरर आ रहा है। तो यहां पर आ रहा है 404 नॉट फाउंड। तो ऐसा क्यों आया, क्योंकि मैंने इसको चेंज कर दिया। अब मान लीजिए आपके पास एक वेबसाइट है, उसके अंदर 50 पेज है, 60 पेज है और उनके अंदर यही सेम लिंक हो रही है, मतलब हर एक पेज के अंदर तीन तीन चार चार लिंक आपकी यहाँ पर हो रही है। और अब क्या होगा, अगर आपने यहाँ पर इसका राउट का नेम बदल दिया तो आपको क्या करना पड़ेगा, उन सभी 50 पेज के अंदर राउट को बदलना पड़ेगा अगर आप सेम लिंक दे रहे हैं तो। तो इससे क्या होगा, काम लेंदी होगा। अभी यहाँ पर तीन लिंक है तो मैं तीन लिंक में यहाँ से ये कॉपी करके इस इंट्रोडक्शन की जगह रिप्लेस कर दूंगा तीनों में। तो इस चीज को हम क्या करते हैं कि Laravel ने ऐसा कुछ हमारे पास नेम राउट दिए हैं जिसके जरिए हम यहाँ पर एसईओ में हेल्प कर सकते हैं। तो ऐसा ही एसईओ हमारा यूआरएल क्रिएट होता है कि मतलब हाइफन में आ रहा है, या अगर आप देना चाहते हैं कि कंपनी का इंट्रोडक्शन अबाउट कंपनी, तो जैसे ही मैंने डाला इंट्रोडक्शन अबाउट कंपनी तो एसईओ रैंक करेगा और ये वाला पेज यहाँ पर ओपन हो सकता है। तो जैसे ही मैंने यहाँ पर उस पेज का यूआरएल डाला तो यहाँ पर वो तीनों लिंक फिर से आ चुकी है। तो अब इसमें क्या हुआ कि जब मैंने यहाँ पर इस राउट का नेम बदला तो मुझे यहाँ पर इधर तीनों जगह भी उस राउट का नेम बदलना पड़ेगा, क्योंकि हमारा राउट ही बदल चुका है तो हमें पेज भी यहाँ पर वैसे तभी दिखेगा जब तक मैं इन राउट का नेम यहाँ पर चेंज करूंगा। तो Laravel में अंदर named routes होते हैं जिसके जरिए आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, आप इधर तो कुछ भी चेंज कर सकते हैं, बट अगर आप जैसा मैंने आपको एग्जांपल दिया कि अगर आपके 50 से ज्यादा पेज है तब आप यहाँ पर क्या करें, तो मैं यहाँ पर क्या बनाऊंगा, इसको एज अ Named Route बनाऊंगा। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, जब आपका फंक्शन यहाँ पर क्लोज हो उससे पहले आपको यहाँ पर लिखना है नेम। अब आपको इस राउट का नेम दे देना है। तो मैं यहाँ पर बता देता हूं कि आप इसका जो नेम देंगे वो मान लीजिए इंट्रोडक्शन दे दिया आपने, या आपने दे दिया इसको अबाउट दे दिया, इसको शॉर्ट कर देते हैं, ये हो गया मेरे पास अबाउट। अब इसमें क्या होगा, मैं यहाँ पर कितने भी चेंजेस करूं इसको इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, ये वाला व्यू का होम पेज यहाँ पर मुझे खोल के देगा। बट हमें यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, ये जो अबाउट का पेज है ना, अबाउट जो ये इसका नेम है, Named Route, उसको हमें यहाँ पर इधर पास करना पड़ेगा।
इधर। तो आप स्टार्टिंग से ही ऐसा लेकर चले कि अगर कोई अबाउट की चीज आ रही है तो यहाँ पर अबाउट का पेज आएगा। तो मैंने यहाँ पर क्या बना लिया, इनको अबाउट बना लिया। अब चलते एक बार ब्राउजर पे और यहाँ पर मैं इसको कर देता हूँ रिफ्रेश। अब जैसे मैं इस पर होवर कर रहा हूँ तो आप नीचे देख रहे हैं कि अबाउट लिखा आ रहा है, यहाँ पर लिखा आ रहा है अबाउट, अबाउट। अब मैंने यहाँ पर लिंक में क्या नहीं दिया है, होम नहीं दिया है ना इंट्रोडक्शन अबाउट कंपनी दिया है। तो ये अब जैसे अगर मैं इसके ऊपर क्लिक कर रहा हूँ ना तो अभी ये क्या कर रहा है, अबाउट के ऊपर मुझे लेके जा रहा है, इसका Named Route आ रहा है। तो इसको चलाने के लिए क्या करना पड़ता है, पीएचपी के अंदर एक एक्सटेंशन होता है ब्लेड डॉट पीएचपी, मतलब इस फाइल को हमें ब्लेड में कन्वर्ट करना पड़ता है। ब्लेड के ऊपर कंप्लीट आगे पूरी वीडियो आने वाली है। अभी के लिए आप मान लीजिए इसको हमें रीनेम करना है home dot blade dot P H P. अब इसमें क्या होता है कि जो अभी अगर मैं ओवरव्यू दूं आपको तो पीएचपी हमें ऐसे नहीं लिखना पड़ता है इसके अंदर। हम यहां पर क्या कर सकते हैं, डायरेक्ट यहां पर इस तरीके से इसको पास करते हैं, ब्रैकेट्स ओपन करते हैं, ब्रैकेट्स क्लोज करते हैं। तो ये होता है हमारे पास ब्लेड डॉट पीएचपी। इसको एक बार फाइल को कट करके मैं दोबारा से खोल देता हूं। तो अब आप देख सकते हैं यहां पर आ रहे हैं, वही हमारे पास सिंबल आ रहे हैं। अब इसके अंदर आपको लिखना है राउट, इसके अंदर आपको लिखना है राउट और यहां पर इसमें ब्रैकेट्स लगा देने हैं। और जो आपने यहां पर अबाउट लिखा है उसको आपको इस राउट के अंदर पास कर देना है और यहां पर इसके अंदर इसको सिंगल कोट पास कर देना है। तो यहां पर लिखा रहा है राउट अबाउट। अब इसमें क्या होगा, जितनी बार भी आप यहां पर कितने भी पेज हो आपके, उन सबके अंदर आपने अबाउट लिख दिया और इसका आपने नाम दे दिया अबाउट। अब यहां पर लिखा हुआ है इंट्रोडक्शन अबाउट कंपनी। अब चलते एक बार ब्राउजर पर रिफ्रेश करता हूं, यहां पर आता हूं और यहां पर रिफ्रेश करता हूं और जैसे ही मैं यहां पर इसके ऊपर क्लिक कर रहा हूं तो आप देख सकते हैं नीचे यहां पर दो दो यूआरएल जनरेट हो रहे हैं। तो अगर यहाँ पर दो दो यूआरएल जनरेट हो रहे हैं तो हम अब इसकी जरूरत हमें नहीं पड़ने वाली, क्योंकि अब हम ब्लेड टेम्पलेट का यूज कर रहे हैं, तो इसको हम यहां से हटा सकते हैं, क्योंकि राउट क्या लेता है, टोटल अपना यूआरएल यहां पर क्रिएट कर लेता है। तो अब आपको सिर्फ इतना ही लिखना है राउट के अंदर। और जैसे ही मैं पेज को रिफ्रेश करता हूं और होम पे नीचे आता हूं तो आप नीचे देख सकते हैं क्या लिखा आ रहा है। अब अबाउट की जगह लिखा आ रहा है होम इंट्रोडक्शन अबाउट कंपनी, इसके ऊपर भी लिखा यह आ रहा है सेम और इसके ऊपर भी सेम लिखा आ रहा है। अब जैसे मैं होम टू पे क्लिक कर रहा हूं तो आप देखेंगे ये पेज वापस से खुल रहा है, ये पेज वापस से खुल रहा है और यही पेज वापस से खुल रहा है। तो अब इसमें क्या बेनिफिट हुआ, अगर मैं यहां पर कुछ भी बदल दूं, introduction about company and Laravel, अब यहां पर एसईओ वाले ने बोला या कंपनी वाले ने बोला आपको कि मेरे को ऐसा यूआरएल चाहिए, तो आप हर जगह अब ये चेंज नहीं करोगे। आपका तो एक Named Route बन चुका है जो कि अबाउट से यूज हो रहा है, और आप यहां पर चाहे कितनी भी चेंजेस करें, जैसे मैं यहां पर इसको बैक कर लेता हूं और इसको एक बार ओपन कर लेते हैं इस वाले राउट को, या इसको कर लेते हैं कि जो हमारा व्यू पेज है ना वो इसको यहाँ पर ऑटोमेटिक ओपन कर लेते हैं। तो अब चलते हैं यहाँ पर स्लैश में, तो हमारे पास तीनों लिंक आ रही है और जैसे ही मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा तो ये इस वाले पेज पर मुझे लेकर आ रहा है। मैंने यहाँ पर क्लिक करा, मैंने यहाँ पर क्लिक करा, आप चाहे अंदर ऊपर मैं कुछ भी लिखूं यहाँ के राउट के नेम के अंदर, ये हमेशा मुझे होम वाले पेज को ही ओपन करके देगा। और इसका मैंने जो नेम दिया वो दिया अबाउट, जो कि इसका Named route है, तो इनको हम कहते हैं Named route. अब आपको यहाँ पर हर पेज के अंदर वो लिंक बदलने की जरूरत नहीं है। अगर आपने यहाँ पर चेंज करा तो उसकी लिंक बदलने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अब आपको पता चल चुका है इसका अबाउट Named route है और आप स्टार्टिंग से ही इसको लेकर चल रहे हैं। अब क्लाइंट चाहे कुछ बोले, वो कह रहा है मुझे वापस से इंट्रोडक्शन कर दो, तो मैं यहाँ पर कर देता हूँ वापस से इंट्रोडक्शन, और एक बार हमारे पास स्लैश कर लेते हैं इसको, फिर से नॉर्मल खोल लेते हैं। तो जैसे मैं इसके ऊपर क्लिक कर रहा हूँ तो ये इंट्रोडक्शन पे भी अब मुझे लेकर जा रहा है। तो मुझे अब लिंक के अंदर चेंज नहीं करना पड़ रहा है, क्योंकि मैंने उसका एक नेम दे दिया, इसको हम कहते हैं Named route. तो इससे क्या हुआ, इसका यूआरएल हम चेंज करें, इसका राउट का नेम बदलें, कोई इशू नहीं है यहाँ पर, क्योंकि हमने इसका ऑलरेडी नेम प्रोवाइड कर दिया। और जैसे हम इसके अंदर कुछ भी चेंजेस करें, इसको यहाँ पर कोई भी चीज़ का फर्क नहीं पड़ेगा, आपको 50 पेजेस के अंदर चेंजेस नहीं करने पड़ेंगे। तो ये बेनिफिट होता है हमारे पास Named route का। अब एक चीज़ और है, इसमें क्या होगा, मान लीजिए कि अगर आपको तीन राउट यहाँ पर क्रिएट करने हैं और तीन राउट के अंदर सबके अंदर ये होम लिखा आ रहा है, मतलब होम पेज के अंदर ही आपको अलग-अलग लिंक दे दिए और सबके अंदर ये होम लिखा आ रहा है, तो ऐसा ही आपने एक और राउट बना लिया। फॉर एग्जाम्पल ऐसे मैंने लिखा है होम, इसमें लिख दिया आपने अबाउट और इसके अंदर आपने लिख दिया इंफॉर्मेशन। तो अब इस चीज में क्या चीज रिपीट हो रही है कि आपको बार-बार होम लिखना पड़ रहा है। इसको पता है भाई होम के अंदर ये तीनों लिंक है, बट आप ये चाहते हैं कि आप बार-बार इसको होम को ना लिखें। तो इस चीज को आप यहां पर क्या कैसे कर सकते हैं, इसको हम बनाते हैं एज अ group route. तो group routes यहां पर कैसे बनता है, सबसे पहले आपको यहां पर क्या करना पड़ेगा, आपको जो भी मेथड का यूज करना है गेट पोस्ट। अब आपको यहां पर इसका प्रीफिक्स देना पड़ेगा, आपको इसका प्रीफिक्स देना पड़ेगा। तो मैं यहां पर कर लूंगा प्रीफिक्स और इस प्रीफिक्स के अंदर यहां पर उसका नेम लिख देना जो भी आपको हर एक राउट के लिए चाहिए, जो आपको रिपीटेबल हो। मतलब इसमें होम रिपीट हो रहा है बार बार, तो उसका आपने यहां पर नेम दे दिया। और इसके बाद आपको लगाना है यहां पर ग्रुप फंक्शन, यहां पर लिखेंगे ग्रुप और ग्रुप के अंदर आपको फंक्शन को पास कर देना, ये आपका हो जाएगा ग्रुप फंक्शन। यहां पर आ चुका हमारे पास ग्रुप, हमने चलाया यहाँ पर ग्रुप फंक्शन। और अब इसके अंदर आप चाहे जितने भी राउट लगाएं इसके अंदर कोई इशू नहीं आएगा। मैं करता हूं यहां से इस वाले को कॉपी और यहां पर कर देता हूं पेस्ट। हमने इसको एज अ group routes बना दिया और अब मुझे यहां पर इसको लिखने की जरूरत नहीं है।
यहाँ पर, और इसको भी कर लेते हैं कॉपी, यहाँ पर कर लेते हैं पेस्ट, फिर से कर लेते हैं पेस्ट, और अब मैंने इसको लिख दिया अबाउट यहाँ पर, और इस वाले राउट का लिख दिया मैंने इंफॉर्मेशन। तो नेम राउट भी अगर आपको लिखना है तो आप यहाँ पर नेम तो लगा ही रहे, बट अभी के लिए मैं नेम हटा देता हूँ ताकि आप ज़्यादा कंफ्यूज ना हो, आपको छोटा लगे कोड। तो अब मैंने यहाँ से इसका नेम हटा दिया। तो अब मेरे यहाँ पर तीनों राउट चल रहे हैं। आप ऊपर के राउट में कोड देखो और इस राउट में यहाँ पर कोड देखो, इसमें क्या हो रहा है कि अब मुझे बार बार होम नहीं लिखना पड़ रहा, वरना हमें यहाँ पर हर राउट के अंदर होम लिखना पड़ रहा था, क्योंकि अब होम मेरा प्रीफिक्स बन चुका है, ये आगे जुड़ना ही जुड़ना है। अब चाहे कोई इंट्रोडक्शन चलाए, अबाउट चलाए, इंफॉर्मेशन चलाए, अब इसका यूआरएल यहाँ पर शॉर्ट हो चुका है और वो ऑटोमेटिक ही यहाँ पर अब इसमें होम लिख के आ जाएगा। बट मैंने यहाँ पर Named route हटा दी, मुझे नेम से नेम वापस ले लेता हूँ। मैंने इसका शॉर्ट कोड था, मैंने वापस हटा दिया। अब चलते एक बार ब्राउजर पर रिफ्रेश करता हूँ, तो जैसे ही मैं यहाँ पर क्लिक कर रहा हूँ तो मुझे वो राउट अभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं दे रहा। तो अब आपको क्या करना पड़ रहा है, यहाँ पर बार बार उस होम को लिखना नहीं पड़ रहा और ये राउट यहाँ पर ग्रुपिंग हो चुकी है। अगर आप कोई बना रहे हो कॉन्टैक्ट अस का पेज, तो उसके सारे कॉन्टैक्ट अस से के यहाँ पर जो पेज है उसका जो यूआरएल है उसके सारे यहाँ पर यूआरएल में कॉन्टैक्ट आ रहा है, तो उस कॉन्टैक्ट को आप एज अ प्रीफिक्स यूज कर सकते हैं। सिर्फ एक बार लिखना है आपको और उन सभी के आगे कॉन्टैक्ट ऑटोमेटिक यहाँ पर लग जाएगा। तो इसको हम कहते हैं यहाँ पर राउट ग्रुपिंग। तो इसके अंदर हमने यूज करा प्रीफिक्स और ग्रुप फंक्शन, जिससे हमारे सारे अब राउट ग्रुप हो गए और यहाँ पर लिखा रहा सारा प्रीफिक्स इसका होम। और हमने यहाँ पर क्या सीखा अभी, Named route. तो Named routes और ग्रुप फंक्शन यहाँ पर बिल्कुल हम यूज करते हैं और इसको आप स्टार्टिंग से ही लेके चलिए ताकि आपको इसका बेनिफिट मिले कि आप हर जगह यहाँ पर लिंक्स को चेंज ना करें। सो आई होप गाइज आपको समझ आया होगा किस तरीके से हमारे ये फंक्शंस काम करें। अगर कुछ भी डाउट रह गया तो मुझसे कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर पूछना। सो, इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much.